axis load का इस वीडियो में आपको दो step है एक है checking part और एक है setup part चेकिंग part में पहले आपको आर्थिंग करना है इस आर्थिंग के लिए आपको multimeter लगेगा जो आपका link दिया जा रहा है उसमें एक number वीडियो को देखिए तो process पता चल जाएगा दूसरा step है setup part setup मतलब इसके लिए सिर्फ operator लगेगा, जो command दिया जाएगा, उस command से इसको check किया जा सकता है, तो इसके लिए आपको 8 number वीडियो देखना है, तीसरा point है, load cell का resistance check, जो की सिर्फ multimeter से check किया जा सकता है, इसलिए 5 number वीडियो देखिए, और चौथा पट है, stopper and platform movement checking, इसके लिए 34 पान्हा लगेगा, और ये 2 number वीडियो को देखिए, और उसके बाद है, open and reconnect the load cell, मतलब आपका जो indicator है उसके पीछे, जो load cell का connector है, उसको खोल के फिर लगाईए, इस वीडियो को देखने के लिए 6 number वीडियो को देखिए, और आखरी point है, जो की load cell को individually check करना है, और इस process को द data part में जाके आपको ये machine को calibration करना है, उसके लिए high load vehicle लगेगा और low load vehicle लगेगा दोनों को, इसी और काटे से काटा करके उसका slip प्लस गाड़ी दोनों को लगेगा, और ये जो process है, ये आपको चार number वीडियो में देखने को मिल जाएगा.